विज्ञान कहता है कि एक बार किसी वाइरस का संक्रमन होने के बाद इंसानी शरीर की रोगप्रतीकारश शक्ती उस वाइरस से लड़ना सीख जाती है इस कारण वो वाइरस उस इंसान को फिर से नुकसान नहीं पहुचा सकता लेकिन क्या आप एक बार कोरोना वाइरस से संक्रमित से ठीक हो गए तो ये वाइरस आपको दोबारा संक्रमित करेगा इन लोगों को इस से अधिक खतरा है और क्या आपके कपड़ों पर ये वाइरस एक्टिवरा सकता है अभी ये ठीक ठीक नहीं कहा जा सकता क्योंकि कोरोना वाइरस के संक्रमन का पहला मामला अभी दिसंबर के आसपास ही सामने आया है। हाला कि पहले के वाइरसों के अनुभव से ये कहा जा सकता है कि एक बार संक्रमन के बाद वाइरस के खिलाफ शरीर की रोक प्रतिकारक शक्ति एंटी बोडिस बना लेती है। इसे पविश्य के लिए इस वाइरस से बचा हो जाता है। उधारन के तोर पर साट्स और मार्स वाइरस जो की कोरोना वाइरस की फैमिली से ही है दोबारा संक्रमन देखने को नहीं मिला। हाला कि चीन से मिल रही ताजा रिपोर्ट में ये बात कही जा रही है कि अस्पताल में डिश्चार्ज किये जाने के बाद भी कुछ लोगों में फिर से संक्रमन पाया गया है। लेकिन पुक्ता तवर्प इस पर अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। क्या पब्लिक सीविंग फूल में नहाना सुरक्षित है। ज्यादातर जगों पर सीविंग फूल में क्लोरिन डाला जाता है जिससे वाइरस खत्म हो जाते है। ऐसे में कहा जा सकता है कि सीविंग पूल में ख्लोरीन ठीक मातरा में मिलाया गया है, तो वह सुरक्षित है। लेकिन यूके जैसे इस देश्ट के लोगों को सारवजनिक जगाओं पर जाने से मना कर रहा है क्योंकि किसी संक्रमित व्यक्ति से संपर्क में आने से संक्रमन का खत्रा हो सकता है। रिवedošaj क्यों चोझ married to a numbers of value, बलीडिंग व्याब के से तक शोड़ को संक्रमन का खत्रा हो सकता है। ऐधी जोज़ी कोई संक्रमित हैं पूल में आपके नजदी हो और खास दे या च닌क तह लागों आपको संक्रमन का खत्रा हो सकता है। कि सतह पर वाइरस कितनी देर जिन्दा रहता है। ये इस बात पर निर्पड करता है कि सतह कौन सी है। दर्वाजी का हैंडल, लिफ्ट बटन जैसे दातू जैसी सतहों पर ये 48 घंटों तक एक्टिव रह सकते है। कुछ पुराने रिसर्च के आदार पर कहा जा सकता है कि कुरोना वाइरस अनुकुल परिस्थितियों में एक हफ्ते तक भी एक्टिव रह सकते है। कपड़ों जैसे नरम सतह पर कुरोना वाइरस बहुत लंबे वक्त तक नहीं रह सकते। ऐसे में अगर आप एक-दो दिन तक एक ही कपड़ा नहीं पहने तो वाइरस एक्टिव नहीं रहेगा। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि किसी संक्रमी सतह को चुने से आपको कुरोना वाइरस हो ही जाएगा। अब तक यह मुह आख नाक के जरीए आपके शरीर में नहीं जाता। तब तक आप ठीक है। इसलिए अपने मुह को चुना या बिना हाथ दोए खाना बंद करें। ऐसा क्या है जो आपको नहीं करना चाहिए। विश्व स्वास्थ संगाठान ने पताया है कि धुम्रपार्थ करने एंटी बायोटिक लेने से कोवीड-19 से आपका बचाओ नहीं हो सकता है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो आप एक लाइक जरूर करिए और हमारी चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। झाली गुम्राइब करें।